Power BI Dashboards बहुत आला किसम के बनाते हैं और इन Dashboards को Reports बोला जाते हैं अब Dashboard और Report में क्या फरक है इसके इलावा इस Lecture में मैं आपको चुटकियों में Dashboard कैसे बनाते हैं वो सिखाने वाला हूँ शर्त यह है कि आपने पिछले सारी Lecture जो हैं वो सुने हों लिंक मैंने दिस्क्रिप्शन में दिया हुए और टाइम्स याख यह बिना Dashboard बनाते हैं बिलकुल 0 से तयार हैं आप चलेज़े मैं यहां से इसको बंद करता हूँ सबसे पहले मैं यहां पे Power BI Desktop जो है उसे On करता हूँ और हमने एक नया Project बनाना है Power BI को On करने के बाद और उस Project को हम अपने Projects के अंदर Save कर लेंगे जो मैं Folder Start से हम बनाते जा रहे हैं मैंने यहां से Power BI को On की आपको पता है कि सब फर्स टाइम जब आप Power BI चलाते हैं तो थोड़ा सा टाइम लेते हैं यह मेरे पास On हो गया ठीक है अब मैं क्या करूँगा यहां पे एक New Report बनाऊंगा और इस New Report को Ctrl S जैसे मैं Press करूँगा तो यह मेरी Report जो है वो Save हो जाएगी and then I can choose More Options, More Options के बाद Browse Directory और यहां पे Power BI के अंदर, Power BI के Projects के अंदर मैं यहां पे 02-Report या Dashboard के नाम से इसे Save कर लेता हूँ मैंने जैसे इसे Save किया, Now our Report is Saved, तो Project हमारा Save होगा है but we can do what? We can get the data, Excel Workbook से हम डेटा लेंगे और डेटा जो है वो भी हमारा Power BI के अंदर, Practice के अंदर जो डेटा सेट हमारे मुझूद है वहां पे Sample Superstore का डेटा है मैं इसे Open कर लेता हूँ क्योंकि यह Excel का डेटा है तो इस तरीके से हम इसे Open कर लेंगे Open करने के बाद यह डेटा थोड़ा Time लेगा Time लेने से मुराद यह है कि It Will Actually Come Up Like This और जैसे यह डेटा हमारे पास आएगा We can see कि यह डेटा हमारे पास काम कर रहे है और यह हमारे पास Display Options इसके आ रही है मैं यहाँ पर Orders पर क्लिक करता हूँ Orders पर क्लिक करने के बाद मैं इसे Load कर लेता हूँ मुझे सिरफ यह Order वाली Shade फिलाल के लिए चाहिए थी मैंने इसे Load कर लिया Load करने के बाद कुछ Pending Changes हैं और Order का Data जो है हमारे Model के अंदर यानि के हमारे Power BI के Interface के अंदर Load हो जाएगा सबसे पहला काम होता है Data को Load करना और Data Load करते वकद आपको जिस ठीज का ख्यार रखना है वो यह है कि आपको कोई जल्द बाजी नहीं करना है यहां पर थोड़ा सा वेट करना है ताकि हमारे पास Data आ जाए Data हमारे पास यहां पर Right Side पर आ गया और यह सारे का सारा Data है हमारे पास जहां पर यह Sum का निशान होगा यह Numeric Column है और Otherwise हमारे पास Categorical Columns जहां पर मुझूद हैं जिने हम Fields भी बोलते हैं Category, Sub Category and there are many other things out there हमने करना क्या है रिपोर्ट बनानी है मैं इसको 01 underscore Report इसका नाम दे देता हूँ और यहां पर हम अपना काम स्टार्ट करेंगे और हम यह वाली रिपोर्ट AI को यूज़ करके बनाने वाले हैं मैंने आपको पिछले lecture में बताया था कि यह question answer का जो हमारे पास एक इस तरीके से question answer या AI के थुरू आप अपनी रिपोर्ट को develop कर सकते हैं मैंने इसको यहां पर paste किया और यह हमारे पास इस तरीके से यह एक question answer आ गया कुछ भी यहां पर लिखूंगा वो यहां पर report बनाके देता रहेगा but मैं इसे delete करता हूँ आपको एक shortcut की बताता हूँ आपने क्या करना है कि जब भी यहां पर dashboard पर आना है यहां पर click करने के बाद control और forward slash को दबाना है ठीक है control और forward slash control और forward slash क्या है मैं भी आपको बताता हूँ और यहां पर अगर आप चेक करें तो हम यहां पर text box को add करते हैं और इस text box के अंदर में आपको लिख के दिखाता हूँ CTRL प्लस यह वाली forward slash तो यह हमने दो चीजों को प्रेस करना है and then we will have control and forward slash के साथ यह जितनी भी हमारे पास options हैं यह आती जाएंगे मैं इसको ऐसे थोड़ा सा नीचे करके move कर लेता हूँ ताकि आपको पता चल जाए किस तरीके से हमारे पास यह question answer box आने CTRL forward slash मैंने दो भाई यह question answer का box मेरे पास आ गया and now what I can do I can actually put different kind of things here सबसे पहले तो यहाँ पे मैं यह करूँगा कि मेरे पास जो region है और sales इनका data जो है मैं उसका donut chart बनाऊँगा तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ region sales donut और यहाँ पे मैं इसको बंद कर देता हूँ region sale donut मैं देहाँ इंटर पे click करता हूँ यह वैसे मैं इसको के बाद यहां पर क्लिक करूंगा और यह मेरे पास रिजर्ट्स जो हैं वो कनवर्ट हो जाएंगे इसको मैं यहां पर पेस्ट कर देता हूं यह हम इसको जहां पर भी आपने पेस्ट करने हैं वहां पर कर दें ठीक है मैं दुबारा से कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश लिखता हूं फनल तो यह क्या करेगा यह बिसेकली सब कैटेगरी सेल का फनल प्लॉट बना देगा सम्थिंग लाइक दिस मैं जैसे इस पर क्लिक करके इंटर दबाता हूं तो यू विल सी अ प्लॉट लाइक दिस यह देखे यह हमारे पास प्लॉट बन गया सब कैटेगरी का यह sub category है sales की और यहां पर हमारे पास funnel plot बन गया है मैं जैसे यह इस जगा पर आऊंगा turn this question answer result into standard visual मैं इस पर click करूंगा तो यह standard visual के अंदर convert हो जाएगा that simple it is तो मैं इसको थोड़ा सा adjust करने के कोशिश करता हूँ something like this और इस sub category के funnel plot को मैं यहां पर ले आता हूँ something like this और यह हमारे पास control and forward slash यहां पर मजूद है so यह हमारे पास दूसरा sorry इसको मैं यहां से remove कर देता हूँ आपको समझा गए कि control and forward slash forward slash हम कैसे use करते है so यहां पर three dots पर click करके से remove कर देते हैं तो यह हमारे पास आ गया जनाफ funnel chart यह मैंने नीचे dashboard के अपने नीचे इसको save कर लिया something like this और यह हमारे पास था donut chart तो यह दो हमारे पास charts आ गए है ठीक है अब इसके बाद हम और भी charts बना सकते हैं इसी तरीके से और वो chart कौन-कौन से वो देखते हैं सबसे पहले तो मैं यह करूँगा कि यहां पर मैं एक map बनाऊंगा और उस map को मैं यहां पर लिखता हूं for example control forward slash और यहां पर मैं लिखता हूं से for example मेरे पास यहां पर data सारा मुजूद है right side पर मैं region लिखता हूं region region लिखने के बाद मैं यहां पर लिख देता हूं sales और फिर मैं आगे लिख देता हूं map let's see मैं इसको start करता हूं it's not working let's see कि हम इसको किस तरीके से बना सकते हैं region नहीं state कर लेते हैं so for me yeah it's state state sales or map still is not working sales cut as burda hai but still it's fine it should work actually security maps and filled map visas are disabled map and filled map visas are disabled to enable them go to file option setting option global security go to file file option setting options then हमारे पास यहां पर आएगा security where is security यह आ गया और यहां पर हमने use map और आट जी है इसको में फिल कर देता हूं and then ok करता हूं and let's see मैं यहां पर दुबारा से map बनाने की कोशिश करता हूं and यहां पर यह हमारा map बन गए ठीक है जी तो इस तरीके से आप उसे active कर लेंगे मैंने उसे active कर लिया मैं इसको standard visual में convert कर देता हूं convert करने के बाद इसको थोड़ा सा zoom out करता हूं तो यह हमारे पास United States का proper जो हमारा map है वो आ गया है तो यहां पर इसको मैं रख लेता हूं ठीक है इसको थोड़ा सा चोटा कर लेते हैं ताके हमारे पास layout सही रही तो यह हमारे पास तीसरा जो है वो map आगया आप map बना सकते हैं इस तरीके से और अक्सर रोकात आपको इसको activate करना पड़ता है अब हम क्या करते हैं यहां पर हमारे पास एक और option है data अच्छा खासा बढ़ा हूए तो यहां से मैं segment का data लेता हूँ और segment के data को मैं sales के साथ यहां पर एक donut pie chart बना लेते हैं तो मैं यहां पर लिखता हूँ segment segment sales यह मेरे पास बन गया segment sales का pie chart यह मैंने इसको visual में convert कर लिया and here you can see that कि हमारे पास some of segments यहां पर आगे हैं और segments जो हैं वो मेरे पास right side पर भी show हो रहे हैं consumer segment corporate sector है home office है और यह इनकी sales है और यहां पर some of sales by region है और यहां पर मेरे पास some of sales by state है तो मैं इस plot को थोड़ा सा यहां पर लाता हूँ ताके इसकी कुछ sense बने plot की हम ऐसे मूँ ठाके नहीं रखते कोई भी data set के हीं पर so we can do that इसके इलावा हम क्या कर सकते हैं product id को अगर मैं उठाके ऐसे drag and drop करता हूँ you will see कि यहां पर सारी की सारी product id आ जाएगी so इसी तरीके से product id की बजाए मैं कोई और चीज यहां पर drag and drop करता हूँ which make actually sense तो that could be kind of I would say यहां से हम category उठा लेते हैं no it doesn't make any sense क्योंकि यह दो ही चीज़े हैं हमारे पास इसके इलावा हम क्या कर सकते हैं हमारे पास यहां पर है order date और sales यह दो चीज़े हैं तो हम इनका भी एक plot बना लेते हैं order date का और sales का पहले तो यहां पर मैं लिखता हूँ order date and sale line लिखते हैं let's see so it is actually order space date order space date यह आगी order date and then आपके पास sales है यह आगी हमारे पास sales इसको मैं कहता हूँ यहां पर लाइन चार्ट बनाए इसको मैं रिमूव करता हूँ यहां पर line and stack column chart line and cluster column chart ribbon chart इसको बनाके देखते हैं यहां पर मैं डालता हूँ order date x-axis पर और sales जाती है हमारी y-axis पर yes now it looks somehow kind of good लेकिन order date order date का जो column है it should be not some order date कैसा column है पहले तो इस data को देखे ना order date i see order date हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रही है so it's not a kind of date column that's why it's making a problem okay हम अपनी excel की sheet के अंदर देखते हैं कि क्या यह order date ही तरह थी कर नहीं ship date ship date order date it was a date column but then when we actually imported this yes तो यह मेरे पास इस तरीके से आ गया I will try to change it so it should be not whole number date i would say date and time यह सिर्फ date ही रहेगा now it looks good यहां से इसकी format हम change कर देते हैं short date कर देते हैं so now it makes sense इसी तरीके से ship date इसको भी हम change करेंगे date के column के अंदर from here so it's date and then from here it should be short date so now it makes sense हमने यहां पे data को change किया और यहां पे हम commit पे click करेंगे ताके यह data save हो जाए हमारे पास let's see we go back और यहां हम order date को डालेंगे यहां पे now it makes sense तो आपके पास basically order date का plot बन जाएगा obviously यह एक अच्छी खासी date है लेकिन हम इसको क्या कर सकते है order date को date hierarchy के बजाए यहां से years रख लेते हैं quarter और month भी रख सकते हैं यह हम months को भी remove कर देते हैं तो सिरफ yearly हमारे पास data आ गया so this is how you can actually manipulate the data as well जो हमारे आने वाले lectures के अंदर भी आप देखेंगे तो इस तरीके से हमने data को बना लिया यह some of the sales हमारे पास आ गी है इसी वज़ा से हमारा जो line plot था ठीक नहीं बन रहा था so this is how you can view the line plot अब अगर आप order date को देखें तो यहां पर हमारे पास years को अगर मैं order date को sorry order date को दुबारा से x पर रखूं so you will see के हमारे पास day भी है day को मैं निकाल देता हूं अब हमारे पास month wise data भी है और अगर मैं month को निकाल के quarter करूंगा तो quarter wise आ जाएगा अगर मैं year करूंगा तो year wise आ जाएगा this is how you can actually play with the date column तो यह हमारे पास एक line chart बन गया which shows us कि हमारे पास किस तरीके से data जो है वो month का चल रहा है year quarter and month तीनों का data हमारे पास मुझूद है 2016 से लेकि 2019 अब हमारे प के बाद हम यहां पर एक और चीज़ आड़ कर सकते हैं that is a data card मैं यहां से sales को उठाता हूं sales को उठा के यहां पर रखूंगा तो यह मेरे पास sum of sales का data card आ जाएगा और इसी के इलावा हम दूसरे तीसरे data cards भी इसके अंदर आड़ कर सकते हैं which we can actually work on for example यहां पर यहां पर य होगा हमारे पास यहां पर something like this जिनके साथ sum का हमारे पास जो data है वो आ रहा है तो उस हिसाब से हम इसको लिखते जाएंगे ठीक है so this is sum of profit इसके बाद जनाब हमारे पास है जनाब discount and then हमारे पास है quantity sum of quantities यह हैं तो यह हमारे पास data card कुछ इस तरीके से show करेगा and now you can see कि यह ह हमारे पास इस तरीके से dashboard के कुछ elements बन गया है हम सारे elements को एक दफा select करते select करने के बाद इनको थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं अब हमारे पास उपर एक title देना बाकी बचा है मैं insert पर जाके यहां पर text box पर click करूँगा text box पर click करने के बाद यहां पर कुछ भी लेख सकते है हैं for example data analysis report prepared by dr. अमार तुफैल आज की date हमाने लिख देते हैं अगर आपने लिखनी है otherwise think it's fine तो यहां पर इसको मैं इस तरीके से कर लेता हूं और 10 की बजाए मैं इसको 20 कर देता हूं because it makes sense to have it a little bit bigger 20 की बजाए भी 32 पर ले जाते हैं so let's see हम कितना इसको अपनी मर्जी से increase कर सकते हैं and अब अगर मैं इसको not not this one अगर मैं इसको उठा के यहां पर ले हूं now it makes sense हमारे पास data report जो है वो generate हो चुकी है और यह हमारे पास कुछ dashboard के elements हैं मैं इनको थोड़ा सा नीचे कर देता हूं एक दफा और यह वाला थोड़ा सा right side पर कर लेता हूं so this is kind of beautification जो आपने खुद से भी करनी होती है but it's fine I can do it now just for this sake के आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी चीज कहां पर है तो यह चार जो हमारे data cards हैं इनको मैं ऐसे कर लेता हूं अब यह सारा कुछ हमारे पास okay है यहां से इसको मैं थोड़ा सा इस तरीके से करता हूं कि यह थोड़ा सा अच्छा लगे बजाए इसके क्या आप like this ठीक है अब इसको मैं select करके bold भी कर देता हूं centerize भी कर देता हूं text को और यहां से font का color भी change कर देता हूं something like blue and I can also make it a bit like this तो यह हमारे पास जिनाप data analysis dashboard बन चुक है अब आप सोच रहे होंगे यह data analysis का dashboard दो हमारे पास बन गया है but there are still many things जो हमें improve कर सकते हैं obviously आप कर सकते हैं जैसे मैंने states के data पर click किया map setting पर जाके style को आप aerial कर सकते हैं तो यह aerial हो जाएगा dark करने तो dark हो जाएगा light करने तो light हो जाएगा grey scale images हो गी है and then road हो गया तो usually text भी कर सकते हैं और इसको अपनी मर्जी से set भी कर सकते हैं जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था तो मैं इसको रोके करूंगा so it should have a conditional formatting जो मैंने अभी लगाए नहीं है so you can actually use this color और इसके बाद आप title वगारा सब को change कर सकते हैं लेकिन अभी आपने देखा होगा कि यह ब भी change कर सकता हूं say for example मैं इसमें double click करता हूं मैं यहां से size style और बाकी चीज़ें भी change कर सकता हूं but you can also do a lot of things मैं यहां पे dashboard पे click करके view पे जाता हूं view पे जाने के बाद यह ready made themes मेरे पास पड़ी हूई है for example यहां पे मैं इस पे click करता हूं यह theme change हो गई अगली theme आगई अग looks more professional obviously आपको color scheme के साथ खेलना पड़ेगा जैसे मैं यहां पे इस पर click करके इसके साथ थोड़ा सा play down कर रहा हूं अब आप देख सकते हैं कि dashboard आपका थोड़ा ज्यादा professional लग रहा है but still अगर आप दुबारा से theme में जाके यहां पे कोई और theme यानि कि यह वाली theme आप select करते ह आपका dashboard और भी अच्छा है but there is something wrong with the theme जो embedding कर रही colors को something like this could be a nice dashboard अब इसी के उपर select करने के बाद अगर मैं इसका color white की बजाए थोड़ा सा orange-ish रख दूँ something like this then this is a kind of I would say not really professional dashboard but something is there अब इसमें मर्जी की बात हमारी यह है कि आप जिस चीज़ पर भी click करेंगे you can do a lot of things with that say for example मैं यहां पर सिरफ सिरफ west region का data देखना चाहतो मैं west पर click करूँगा पूरे का पूरा dashboard update हो जाएगा यहां पर आप देखें तो मैंने यहां पर west पर click किया पूरा dashboard update हो गया अब आप देखें कि अगर मैं control press करके सभी को select कर ले तो मेरे पास यह आए जाएगा अगर मैं चाहूं sum of the sales by segment तो मैं सिरफ उस segment पर click करूँगा I will have a lot of data showing that sum of sales सबसे ज्यादा कहां पे रही है ठीक है और यही नहीं मैं यह भी देख सकता हूँ कि किस साल में मेरे पास ज्यादा sales रही है और किस quarter में क्योंकि यह हमारे पास month wise date है अगर मैं इसी month को quarter में लेके जाना चूँआ I can also do that कैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप यहाँ पे इस पे click करेंगे click करने के बाद यहाँ पे database पे आजाएंगे sorry not database formatting पे और यहाँ पे आने के बाद आप date जो है यहाँ से year quarter और month में निकाल देता हूँ यह मेरे पास quarter का data आगया और यह मेरे पास yearly data आगया and this is how you can actually play with this क्योंकि 2016 में sale इतनी थी 17 में इतनी हुई 18 में इतनी और 19 में इतनी सबसे जदा 19 में sale है so this is how you can play with the data अब I know that there are many other things जो आप इसके साथ match कर सकते हैं मैं day का data यहां से निकाल देता हूँ बाकी आपके सामने आई यह data so you can actually play with the data मैं इसको control Z भी कर सकता हूँ based on my idea जो मैंने यहां पे changes की है and then I will see the data like this right तो यह हमारे पास आ गया अगर मैं चाहूँ सिरफ chairs की sale हो तो यह सिरफ chairs का data है storage का data, phones कहां पे sale हूँ है और सबसे ददा phones ही sale हूँ है फिर labels का data है मेरे पास and then I can select only the book cases data, appliances का data and furniture का data तो यह सारे का सारा dashboard उसके against घूमता रहेगा ठीक है and this is how you can actually see के आपके पास data कहां का मुझूद है and how you are planning to play with that data right, so यह आपके पास data set इस तरीके से मुझूद है, hopefully आपको समझ आगी होगी, यह dashboard है आप इसको control as करके save भी कर सकते है and you can also print this dashboard आप इसको publish भी कर सकते हैं by clicking on this publish icon लेकिन उसके लिए आपको account चाहिए होगा अपना power BI का और यह जो dashboard आप लोगों के साथ share भी कर सकते हैं और इस तरह के professional dashboard आपको सिरफ एक ही दफावा बनाने पड़ते हैं hopefully आपको समझ आगी होगी इस lecture की और यह lecture थोड़ा सा ज्यादा duration के इस वज़ा से था क्यूंकि इसमें हमने बहुत कुछ सीखना था राइट क्या ख्याल है like share and subscribe बनता है न डेटासेट description में github का link दिया हुए वहां पर मुझूद है अब वहां से डेटासेट ले सकते हैं and keep learning see you in the next one